हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Rita's Tadka में। और आज हम बनाएंगे आलू की सब्ज़ी। जो भंडारे वाली आलू की सब्ज़ी होती है ना, बिल्कुल वैसी ही बनाएंगे। और इसकी खासियत ये है, इसमें हमने कोई भी प्याज या लहसुन का यूज़ नहीं किया है। मैं आज आपको एक सीक्रेट तरीका बताऊंगी जिससे ये जो आलू की सब्ज़ी है वो बिल्कुल भंडारे जैसी लगेगी। आपको यकीन ही नहीं होगा कि आपने इसको घर पे बनाया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में हम डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल। तो आप कोशिश करें इसके लिए मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करें। अगर आप नहीं यूज़ करते हैं तो जो भी आप ऑयल खाना पसंद करते हैं वो यहाँ पे आप दो से तीन बड़े चम्मच डालें। और अगर आप मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रहे हैं तो सबसे पहले इस ऑयल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। और ये देखिए यहाँ पे ये ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अब यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। इसमें हम डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, साथ ही में थोड़ी सी हींग डाल देंगे और एक तेज पत्ता ले लेंगे जिसको इस तरीके से बीच में से तोड़ के डालेंगे। साथ ही में साबुत लाल मिर्च लेंगे तीन से चार। तो साबुत लाल मिर्च आपको इसमें ज़रूर यूज़ करनी है। इन सबको हमें कुछ सेकंड के लिए ऑयल में भून लेना है। तो बस कुछ सेकंड तक हमें इन सारी चीज़ों को ऑयल में भूनना है। अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी। ध्यान रखें यहाँ पे गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल लो रखना है। कसूरी मेथी जलनी नहीं चाहिए, नहीं तो सब्जी का टेस्ट बिल्कुल बिगड़ जाएगा। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा यहाँ पे अदरक लिया है जिसको इस तरीके से लंबा लंबा काट के डालना है। और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच अदरक और मिर्च का पेस्ट। आपको ये अदरक और मिर्च को कूट के इसमें डालना है, मतलब एक चम्मच के करीब। इन सारी चीज़ों को भी हम कुछ सेकंड के लिए ऑयल में भून लेंगे। अगर यहाँ पे आपको लग रहा है कि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म है तो आप थोड़ी देर के लिए गैस की फ्लेम को बंद कर दें, क्योंकि ये सारी चीज़ें जलनी नहीं चाहिए, नहीं तो सब्जी का टेस्ट बिल्कुल बिगड़ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर रखा है और बस इसी तरीके से चलाते हुए कुछ सेकंड के लिए हम इसको भून लेंगे। और बस जब कुछ सेकंड के बाद ये सारी चीज़ें हल्की सी ऑयल में भून जाएगी, अब इसमें हम डालेंगे मेन इंग्रेडिएंट जो मैंने आपको बताया था सब्जी में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे सब्जी एकदम भंडारे जैसी लगेगी। और जो आपने देखा है ना भंडारे की जो ग्रेवी गाढ़ी गाढ़ी होती है, टेस्टी, बिल्कुल वैसी बनेगी। तो वो है बेसन। हम इसमें डालेंगे दो छोटी चम्मच बेसन और लो फ्लेम पे इस बेसन को भी ऑयल में हमें आधा मिनट तक भूनना है लगातार चलाते हुए, मतलब अच्छी सी खुशबू आ जानी चाहिए इसमें। तो यही मेन इंग्रेडिएंट है, बेसन डालने से सब्जी बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो बस बेसन को हल्का सा भूनने के बाद अब इसमें हम डालेंगे टमाटर का पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे जिनको मिक्सी में अच्छे से पीस लिया है, ये हम इसमें डाल देंगे और अब इसके अंदर ये टमाटर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको यकीन नहीं होगा कि ये सब्जी आपने घर पे बनाई है। बेसन डालने से इतना अच्छा टेस्ट आएगा इस सब्जी में, जो थिकनेस होती है ना जो इस ग्रेवी की, बिल्कुल वैसी होगी और बहुत ही टेस्टी सब्जी बनेगी। अब हम इसे ढक देंगे एक से दो मिनट के लिए।
और बस दो मिनट के बाद आप देखेंगे ये टमाटर में से ऑयल अलग दिख रहा है। आपको टमाटर भी बिल्कुल लो फ्लेम पे ही भूनना है। अभी यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम या हाई बिल्कुल भी नहीं किया है, लो पे ही रखा है। तो आप देख सकते हैं टमाटर हल्के से भुन चुके हैं। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो मसालों में हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, साथ ही में डाल देंगे देगी लाल मिर्च एक छोटा चम्मच। तो इससे कलर बहुत अच्छा आता है सब्जी का, ज़रूर डालिएगा। और साथ ही में कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे आधा छोटी चम्मच डाला है। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच किचन किंग मसाला, या आपके पास कोई भी सब्जी मसाला हो वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं, या अगर नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच अमचूर पाउडर और आधा छोटी चम्मच गरम मसाला। तो ये सारी चीज़ें हम इसमें डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मसालों को भी हमें थोड़ा सा और टमाटर के साथ अच्छे से भून लेना है। तो इस तरीके से मिक्स करके थोड़ी देर तक बिना ढके हम इसे पकाएंगे। और ये देखिए अच्छे से मसाले इसमें मिक्स हो चुके हैं, थोड़ा सा पक चुका है, लेकिन अब हम इसे ढक के पकाएंगे दो से तीन मिनट तक। बीच-बीच में इसको चलाते भी रहेंगे। और बस दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे ये सारे मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। और ये देखिए साइड में से इसमें बिल्कुल ऑयल अलग हो गया है। और ये देखिए मसालों में से जैसे ही ऑयल अलग हो जाता है तो समझ में आ जाता है कि मसाले बहुत अच्छे से भुन चुके हैं। क्योंकि मसाले अगर अच्छे से नहीं भुनेंगे तो कोई भी अगर आप सब्जी बना रहे हैं तो उसका टेस्ट उतना अच्छा नहीं आएगा। अब इसमें हम डाल देंगे उबले हुए आलू। तो यहाँ पे मैंने पाँच मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं जिनको इसमें डाल दिया है। और अब मसालों के साथ आलूओं को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस आपको जो इसमें आलू डालने हैं ना उनको एकदम मैश करके नहीं डालना है, थोड़ा सा मोटा मोटा तोड़ लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सारे आलूओं को अच्छे से मैश नहीं किया है, बस मोटा मोटा तोड़ लिया है। तो बस थोड़ी देर तक इन मसालों के साथ आलूओं को हमें अच्छे से भून लेना है, बीच-बीच में इसको चलाते भी रहेंगे। तो ज़्यादा देर नहीं, बस एक या दो मिनट के लिए हम इन मसालों के साथ आलूओं को अच्छे से भून लेते हैं। तो दो मिनट हो चुके हैं इन आलूओं को भूनते हुए, अच्छे से भुन चुके हैं इस मसालों के साथ। अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो पानी अभी मैं इसमें एक कप डालूँगी, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी आपको इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही डालना है क्योंकि हमने इसमें बेसन डाला है। तो जब ये धीरे-धीरे पकेगी ना सब्जी तो ये बेसन की वजह से काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी ग्रेवी। तो टोटल यहाँ पे मैंने तीन बड़े कप इसमें पानी डाला है, आप देख सकते हैं। अभी आपको काफ़ी पानी लग रहा है, लेकिन जब ये धीरे-धीरे पकेगी सब्जी तो काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला था तो लास्ट में हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। मैं इसमें एक छोटा चम्मच के करीब डाल रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम लो टू मीडियम फ्लेम पे सात से आठ मिनट तक इस सब्जी को पकाएंगे। बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे, लेकिन कम से कम सात से आठ मिनट या दस मिनट आपको इस सब्जी को पकाना है।
तो टोटल 10 मिनट हो चुके हैं इस सब्ज़ी को पकते हुए। आप देख सकते हैं साइड में से ऑयल बिल्कुल अलग हो गया है। मैंने इसको दो से तीन मिनट तक और थोड़ा सा ज़्यादा पका लिया था। आप देख सकते हैं कितनी यम्मी लग रही है देखने में, बिल्कुल भंडारे जैसी लग रही है ना। अभी आपको लग रहा है कि थोड़ी सी पतली है, लेकिन जैसे ये ठंडी हो जाएगी काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। और ये देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ इसका कलर कितना अच्छा आया है, ये देखिए। और जो हमने इसमें मोटे मोटे आलू तोड़ के डाले थे ना, वो मतलब मैश नहीं हुए हैं, इसलिए आलूओं को ना आप इसमें थोड़ा सा मोटा मोटा तोड़ के डालें। अभी हम इसे एक मिनट के लिए और पकाएंगे। अब लास्ट में हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। तो हरी मिर्च को इस तरीके से लंबा लंबा काट के डाल दें, तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में। साथ ही में हरी मिर्च जब ये दिखती है ना सब्जी में, देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। बाकी आप चाहें तो इस हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। अब लास्ट में आप इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दें। अब यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। तो आप इस आलू की सब्ज़ी को सर्व कर सकते हैं पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, या आप इसे खस्ता कचौड़ी के साथ सर्व कीजिए, उसके साथ तो ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो बस देर किस बात की, जल्दी से आप ये आलू की सब्ज़ी बनाइए और जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के बताइए कि आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करे बिना मत जाइएगा, साथ ही में शेयर कीजिएगा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। तो हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी यम्मी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।